जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, विश्व टीबी दिवस जो कि प्रत्येक वर्ष 24 मार्च को मनाया जाता है, इस वीडियो में हम लोग समझेंगे टीबी दिवस क्यों मनाया जाता है और साथ ही साथ इसके मनाए जाने के पीछे का क्या कारण है और टीबी को ही यहाँ पर Tuberculosis या फिर क्षय रोग कहा जाता है। वर्ष 2023 की इसकी थीम क्या रखी गई है, टीबी रोग का क्या कारण है, इसका लक्षण क्या है, इलाज क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में जानने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले टीबी कहाँ पर होता है, तो टीबी हमारे यहाँ पर लंग्स में होता है, एक जीवाणु के कारण होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, टीबी के ही अनेक नाम हैं, जैसे इसको तपेदिक कहा जाता है, इसके अलावा Tuberculosis हो गया, टीबी हो गया, क्षय रोग हो गया, इस प्रकार से इसके बहुत सारे नाम हैं। दोस्तों, यदि आप पहली बार आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा दीजिए और यहाँ पर लाइक वाला बटन इसको दबाते हुए चलना है। तो देखिए, सबसे पहले टीबी दिवस कब मनाया जाता है, तो जान लीजिए टीबी दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 24 मार्च को। कब? 24 मार्च को मनाया जाता है विश्व क्षय रोग दिवस। देखिए, वैश्विक स्तर पर लोगों को तपेदिक यानी कि टीबी जैसी जानलेवा रोग के बारे में जागरूक करने तथा इसको ख़त्म करने के प्रयास से हर साल 24 मार्च को विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन जिसे डब्ल्यू एच ओ कहते हैं, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। देखिए, World TB Day क्यों मनाया जाता है, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक रिपोर्ट की माने तो हर दिन इकतालीस सौ से ज़्यादा लोग टीबी नामक बीमारी से अपनी जान गंवा देते हैं और साथ ही तीस हज़ार से ज़्यादा लोग इस बीमारी के शिकार हो जाते हैं। ऐसे में लोगों को इस जानलेवा बीमारी से बचाने तथा उनको जागरूक करने के लिए ही विश्व क्षय रोग यानी कि World TB Day मनाया जाता है। आप यहाँ पर देख ही सकते हैं टीबी कहाँ पर होता है, तो यहाँ पर हमारे फेफड़ों में होता है। और देखिए, विश्व तपेदिक दिवस 24 मार्च 1982 के उस दिन को याद दिलाता है। किस दिन को? जब एक डॉक्टर हुए थे रॉबर्ट कोच, इनके द्वारा यह घोषणा किया गया था कि उन्होंने टीबी का कारण बनने वाले जीवाणु ट्यूबरकल बेसिलस की खोज की कर ली है। यानी कि टीबी जिस जीवाणु के कारण होता है उसका खोज किसने किया था? रॉबर्ट कोच ने। उसी दिन को यादगार बनाने के लिए, ठीक है, इस टीबी दिवस को उसी दिन मनाए जाने का निर्णय लिया गया। बाद में इस खोज ने तपेदिक यानी कि टीबी जैसी जानलेवा बीमारी का इलाज ढूंढने में काफ़ी सहायता की। अब किसी भी बीमारी का इलाज ढूंढना है तो पहले उसका कारण तो जानना ही होगा। जब कारण पता चल गया तब ही आगे इसका जा करके इलाज संभव हो सका। देखिए, हर साल कुछ ना कुछ थीम होती है। वर्ष 2023 के लिए थीम रखी गई है यस we and TB, हाँ हम टीबी ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। तो थीम आसान सी है, याद रखिएगा, हाँ हम टीबी ख़त्म कर सकते हैं। और एक बार आपको पता हो तो बताइएगा, इंडिया में टीबी कब खत्म हुआ या फिर कब इसका टारगेट रखा गया है, ठीक है, आप इसके बारे में बताइए। अब देखिए टीबी के लक्षण क्या है, तो देखिए एक जान लीजिए डाट्स अपनाओ, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है डाट्स नामक बीमारी किस रोग से संबंधित है। बीमारी नहीं मतलब डाट्स नामक जो इलाज होता है वह किस बीमारी से संभव, अ, संबंधित है, तो डाट्स टीबी से संबंधित है, ठीक है। तो देखिए टीबी के लक्षण क्या होता है, खांसी, दो या दो से ज़्यादा सप्ताह तक यदि खांसी आ जाए तो आपको टीबी का लक्षण आ सकता है, यानी टीबी होने की संभावना बन जाती है। और खांसी के दौरान यदि मुंह से खून आता है तब भी आप टीबी के शिकार मान सकते हैं, लक्षण यह है टीबी का। भूख कम लगता हो, वजन का तेज़ी से कम होना टीबी का लक्षण है। और ठंड लगकर पसीने के साथ बुखार आना, कई लोगों में शरीर में गांठें भी देखने को मिलती हैं। और इसके जांच के तरीके तो बहुत सारे तरीके हैं, जैसे टीबी जांच करने के कई माध्यम होते हैं, जैसे छाती का एक्सरे, बलगम यानी कि जो खिखार होती है, बलगम की जांच, स्किन टेस्ट आदि यहाँ पर इसके होते हैं। आधुनिक तकनीकी के माध्यम से आईजीएम हीमोग्लोबिन जांच कर भी टीबी का पता लगाया जा सकता है। इससे संबंधित जांच सरकार द्वारा निःशुल्क कराई जाती है। और लाइफस्टाइल में बदलाव कैंसर के हजारों मामलों को रोक सकता है। यहाँ पर कुछ रिपोर्ट है, यहाँ पर पढ़िए। जैसे बचाव क्या है, आप बीसीजी का टीका लगवा करके भी यहाँ से बच सकते हैं। अगर आपको पता है कि किसी व्यक्ति को टीबी है तो जितना हो सके उससे दूरी बनाए रखें, क्योंकि यह एक प्रकार का संक्रामक रोग है, ठीक है। खांसी उसी से जो छींटें निकलती हैं उससे यह रोग फैल सकता है। टीबी के मरीज को मास्क पहन कर रहना चाहिए ताकि सामने वाले को जब छींके तो आप पर उसका असर न हो, रोग न फैले। मरीज को जगह नहीं बदलनी चाहिए, बल्कि मरीज को जगह जगह नहीं बल्कि एक पॉलीथीन में थूकना चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई है। पसंद आई हो तो चाहिए कुछ नहीं, बस एक वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।